सेकंड क्वेश्चन पढ़िएगा जरा। सेकंड क्वेश्चन में कह रखा है आपसे कि कॉस थीटा बाई में one minus sine theta equal to आपको प्रूफ करके लाना है one plus cos theta plus में साइन थीटा डिवाइड में one plus cos theta minus का साइन थीटा आपको लाना है, ठीक है। या फिर यूँ समझो कि इससे आपको ये लेके आना है, तो कोशिश करेंगे हम लोग ये जो पार्ट आपका आर एच एस है इसे हम लोग एल एच एस लेके आ जाएं। तो चलिए लिखते हैं हम लोग from R H S, from R H S. तो आर एच एस में जो भी दे रखा है उसको आप एक बार लिख लो, उसके बाद हम लोग यहाँ पर डील करना स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। लिखते हैं हम लोग यहाँ पे कि वन प्लस में कॉस थीटा प्लस में साइन थीटा डिवाइड में है आपका वन प्लस कॉस थीटा और माइनस का है साइन थीटा। इतना दे रखा था आपको, हमने लिख लिया। अब देखो करना क्या है आपको कि यहाँ पे आपको रेशनलाइजेशन करना पड़ेगा, तो इन दोनों को मैंने ब्रैकेट में ले लिया और बाकी को यूं ही छोड़ दिया। अगर गुना करते हो, रेशनलाइज करोगे तो किससे गुना करोगे आप, वन प्लस कॉस थीटा, यहाँ पे माइनस लगा हुआ है तो यहाँ पे आपको प्लस लेना पड़ेगा, और डिवाइड में again one plus cos theta और सेम चीज़ आपको लिख के गुना कर देना होता है। इतना जानते हो ना आप लोग। आफ्टर then जब गुना करिएगा यहाँ पे तो वन प्लस कॉस थीटा, ठीक है, वन प्लस कॉस थीटा का स्क्वायर, आप ऐसे समझ लो कि ये पूरा पार्ट आपका ए प्लस बी है, तो A plus B and A plus B, तो ए प्लस बी का क्या हो जाएगा स्क्वायर। तो हमने ए का स्क्वायर कर रखा है यहाँ पे, ये रहा आपका बी का स्क्वायर और प्लस में two into A into B, कोई दिक्कत नहीं ना। A square plus B square plus two A B के फॉर्मूला पर हमने बैठा लिया। डिवाइड में आपका चलेंगे तो ये पूरा कंप्लीट पार्ट आपका A minus B and A plus B के फॉर्मेट पे है, तो इसे आप लिख सकते हो कि ए का स्क्वायर और माइनस में बी का स्क्वायर। अब बस इसको सिंप्लीफाई करो, आपका आंसर आ जाएगा ऑटोमेटिक। तो इसको चलो फिर से अगेन सिंप्लीफाई करना पड़ेगा आपको कि ए प्लस बी का होल स्क्वायर है, तो ए का स्क्वायर ए प्लस में बी स्क्वायर प्लस में two into A into B हो गया आपका। ए प्लस बी का होल स्क्वायर इसको तोड़ लिया पूरा पूरी। इधर बचा आपका क्या, साइन है, तो साइन स्क्वायर थीटा प्लस में इन दोनों का मल्टीप्लाई करेंगे आप तो टू साइन थीटा प्लस में टू साइन थीटा इंटू में कॉस थीटा हो गया, ठीक है। हमने गुना कर लिया पूरा। डिवाइड में चलते हैं तो डिवाइड के केस में क्या करेंगे हम लोग कि एक का स्क्वायर तो एक प्लस में बी स्क्वायर प्लस में टू ए बी और माइनस में इधर हो जाएगा आपका साइन स्क्वायर थीटा का साइन स्क्वायर थीटा। क्लियर है इतना। अब आगे चलिए बढ़ते हैं यहाँ पर नेक्स्ट स्टेप में देखेंगे तो कॉस स्क्वायर थीटा और ये आपका रहा साइन स्क्वायर थीटा, इन दोनों को पकड़िएगा तो cos square plus sine square क्या होता है वन, और पहले का वन है तो वन प्लस वन हो गया, प्लस ये टू कॉस यहाँ पे दिख रहा है, टू साइन यहाँ पे दिख रहा है ना आपको, ये दोनों पार्ट दिख रहा है आपको, तो सबको क्या करिए आप एक तरफ कर लीजिए। तो यहाँ पर हो जाएगा आपका टू कॉस थीटा प्लस में two sine theta and plus में two sine theta into cos theta, okay. And divide में जो पार्ट बचा हुआ है तो ये दिख रहा है आपको वन, यहाँ दिख रहा है ना वन, और ये आपका साइन स्क्वायर थीटा, इन दोनों को मैंने क्लोज कर दिया, थोड़ा सा दूर दूर है ना, तो इसको मैंने क्लोज कर दिया। वन माइनस में साइन स्क्वायर थीटा को मैंने क्लोज कर दिया। अब प्लस में जो पार्ट बचा हुआ आपका कॉस स्क्वायर थीटा प्लस में टू कॉस थीटा, इसको मैंने जो कहते हैं छोड़ दिया भाई, फ्रीडम। अब इसके बाद क्या होगा आगे, आगे के पार्ट में देखेंगे आप तो वन प्लस वन टोटल मिला के हो जाएगा टू, प्लस में इधर जो पार्ट बचा हुआ उसको भी आप लिख लो, ये भी हो जाएगा आपका टू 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 टू, ये हो जाएगा आपका two cos theta and plus two sine theta plus two sine theta into में कॉस थीटा। और डिवाइड के केस में चलेंगे तो one minus sine square theta क्या होता है, कॉस स्क्वायर थीटा, तो ये रहा आपका cos square theta and again cos square theta. तो कॉस स्क्वायर थीटा कितना हो जाएगा, दो ठो cos square theta plus cos square theta, नीचे आपका टू कॉस थीटा बचा हुआ है, ये वाला पार्ट है ना, ये वाला पार्ट बचा हुआ है आपका, हमने इसको चेंज कर दिया कॉस में, ये आपका कॉस, ये कॉस। नेक्स्ट स्टेप में आप क्या करेंगे, आप ये वाला पार्ट दिख रहा है आपको ना, तो यहाँ से आप टू कॉमन निकालोगे तो क्या बचेगा आपके पास, one plus cos theta, one plus cos theta and plus यहाँ देखो तो क्या कॉमन निकाल सकते हो, तो टू साइन थीटा कॉमन निकाल लोगे तो again one plus cos theta आपका बच जाएगा। और नीचे वाले केस में देखेंगे तो ये आपका cos square theta plus cos square theta two cos square theta, तो two cos square theta plus में two cos theta. Next step one plus cos theta, इधर भी आपका है वन प्लस कॉस थीटा, तो आप वन प्लस कॉस थीटा को कॉमन निकाल लो अगेन, जैसे ही कॉमन निकालोगे अंदर में क्या बच जाएगा, ये आपका टू एंड प्लस में टू साइन थीटा बच गया आपका। डिवाइड के केस में देखेंगे यहाँ पर तो आप टू कॉमन निकाल लोगे एंड कॉस थीटा भी कॉमन निकाल लोगे तो ब्रैकेट के अंदर बचेगा, पहले हम इसको लिख लेते हैं, तो टू कॉस थीटा बाहर निकल चुका है तो यहाँ पे आपका वन, और इस वाले केस में टू कॉस थीटा बाहर निकल चुका है तो यहाँ पे आपका सिंपली कॉस थीटा, ठीक है इतना। अब ये दोनों पार्ट फिर से कैंसिल, और कैंसिल होने के साथ साथ यहाँ का आप टू कॉमन निकाल लोगे तो इसमें से आप टू कॉमन निकालिएगा, अंदर क्या बचेगा one plus sine theta, divide में बचा हुआ आपका टू कॉस थीटा, टू से टू फिर से कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारे पास फाइनली बच गया आपका one plus sine theta divide में कॉस थीटा। हमारे लाना कितना था भाई, कॉस ऊपर है, नीचे आपका वन माइनस साइन है, वन माइनस साइन है, तो यहाँ पर फिर से आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा गुना भाग करिए, किससे गुना करना होगा आपको, तो कॉस थीटा से गुना करना पड़ेगा आपको, कॉस थीटा से गुना करना पड़ेगा। अब कॉस थीटा से जैसे गुना कीजिएगा तो आपके पास ऊपर में कॉस थीटा ब्रैकेट के अंदर वन माइनस वन प्लस में साइन थीटा, नीचे आपका हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा। अब जैसे ही कॉस स्क्वायर थीटा आया तो क्या करेंगे आप, वन माइनस में साइन स्क्वायर थीटा लगा सकते हैं उसके लिए, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा कॉस थीटा ब्रैकेट में वन प्लस में साइन थीटा, डिवाइड के केस में हो जाएगा कॉस स्क्वायर थीटा के लिए क्या लिखिएगा बच्चों, वन माइनस में साइन स्क्वायर थीटा। अब ये कॉस थीटा का कॉस थीटा पड़ा हुआ रहेगा, एक दो स्टेप और बच गया है, one minus cos sine square theta के लिए आप लिख सकते हो, ये वाला पार्ट को आप स्क्वायर लगा दो तो A square minus B square के फॉर्मेट पे लिख सकते हो ना आप। तो जैसे लिखोगे तो एक प्लस में साइन एंड एक माइनस में साइन थीटा। फिर से देखिए कैंसिल आउट होगा आपका क्या, one plus sine one plus sine, फिर से कैंसिल आउट हो गया ना, तो बचा क्या फाइनली आपके पास, तो कॉस थीटा डिवाइड में वन माइनस में साइन थीटा। और प्यारे बच्चों यही तो आपको लाना था, तो आप लिखिएगा हेंस प्रूव्ड, क्या लिखिएगा, hence proved, R H S. Clear है? तो एक बार आप देख लो पूरा टोटली हमने क्या किया, हमने कुछ नहीं किया। फर्स्ट स्टेप आपका रहा रेशनलाइजेशन करने का, तो हमने यहाँ पर रेशनलाइजेशन कर लिया, उसके बाद सिंप्लीफिकेशन हुआ है। थोड़ा सा हमने यहाँ पर साइन और कॉस का फॉर्मूला इस्तेमाल किया है आपका आइडेंटिटी कि sine square theta plus cos square theta के लिए वन हमने इस्तेमाल कर लिया। उसके बाद क्या किया, कैलकुलेट करते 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 यहाँ पर थोड़ा सा हमने ब्रैकेट का काम कर लिया है। हमने क्या किया, ब्रैकेट का थोड़ा सा खेल खेल लिया, कॉमन वॉमन निकालने का जो होता है ना आपका, वो खेल खेल लिया। और लास्ट में क्या किया, फिर से हमने मल्टीप्लाई विथ कॉस थीटा का खेल खेला और कैंसिल, पूरा मिल गया आपका। तो देखने में लग रहा है कि बहुत लंबा चौड़ा है, लेकिन कुछ नहीं, एक आपको रेशनलाइजेशन करना है, थोड़ा सा आइडेंटिटी का यूज कर लेना है, थोड़ा सा ब्रैकेट का खेल खेल लीजिए और लास्ट में फाइनली क्या कीजिए, गुना करके आपका आंसर आ जाएगा। और इस तरह से चार स्टेप में आपको पांच नंबर मिल जाएगा। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, थोड़ा सा स्क्रीनशॉट ले, ले लीजिए।